परिचय इस पार्ट में आप जानेंगे कि संग्रहित आँकणों की व्याख्या तथा विशलेशन कैसे करते हैं। उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। दिये गए आँकणों के परिसर को ग्याद करना। दिये गए आँकणों से विचलन को ग्याद करना। दिये गए आँकणों से मानकिया प्रमाप विचलन और विचरन को ग्याद करना। बारम बारता बंटन का विशलेशन करना विक्षेपन या प्राकिर्ण की माप विक्षेपन या प्राकिर्ण की माप संख्यात्मक रूप से ये बताने में प्रयोक्त होती है कि विभिन प्रेक्षणों में आसतन किस परिमार तक पारस परिक भिन्नता है एक प्रिक्षण से दूसरे प्रिक्षण की विसंगती जितनी विस्त्रित होती है विक्षेपन उतना ही अधिक होता है नीचे दिया गया ग्राफ आंकडों में विक्षेपन को दिखाता है विक्षेपन की मापे निमनलिकित हैं परिसर, चतूर्थक विचलन, माथ्य विचलन और मानक विचलन. परिसर, सबसे बड़े तथा सबसे छोटे विक्षेपड़ों के अंतर को परिसर यानी रेंज के रूप में परिभाशित किया जाता है. ये सभी मापों में सरहलतम है. चलिए, एक उधारण लेते हैं. समुच्च A तथा समुच्च B का परिसर क्या है? समुच्च A के लिए परिसर 44 घटा 2 बराबर 42 है. तथा समुच्च B के लिए परिसर 17 घटा 17 बराबर 0 है. परिसर की सीमा ये एक केंद्रिय प्रवृत्ती से आंकणों की विसंगती के बारे में कुछ नहीं बताता. माध्य विचलन माध्य विचलन आंकणों के माध्य के संदर्भ में आंकणों के एक समुच्च के निरपेक्ष विचलनों का माध्य है. अवर्गी कृत आंकणों के लिए माध्य विचलन कैसे ग्याद करें? इसे ग्याद करने के चार चरण है. चरण 1 हम दिये गए आंक्णों का माध्धे ग्याद करते हैं। माध्ध से संबंधित प्रेक्षणों के विचलन ग्याद करते हैं। चरण तीन विचलनों के निर्पेक्ष मानों को ग्याद करते हैं। चरण चार फिर हम वांचनी ये माद्धे विचलन को ग्याद करते हैं आईए इसे एक उधारण की मदद से समझते हैं उधारण निम्ने लिकित आंकणों के लिए माद्ध के सापेक्ष माद्धे विचलन निकालें आकड़े का माध्य निम्न प्रकार से प्राप्त किया जा सकता है X बार बराबर बारा इसके पश्चाद हम माध्य से सापेक्षित प्रिक्षणों के विचलन को ग्याद करते हैं चूंकि XI घटा X बार बराबर घटा 9, घटा 5, घटा 4, 0, 2, 5, 11 है तब XI घटा X बार के निर्पेक्षमान है 9, 5, 4, 0, 2, 5, 11 अंतदा हम सूत्र का अप्योग करके माध्य विचलन ग्याद करते हैं माध्य विचलन वर्गी कृट आंकणों के लिए माध्य विचलन कैसे ग्याद करें आंकणों को दो श्रिणी में बांटा जा सकता है आसतत बारंबारता बंटन और सतत बारंबारता बंटन आसतत आवरित्ती बंटन यदि दिये हुए आंकडे याद्रिच्चिक बरंबार्ता के साथ होते हैं, तब इसे असतत अवरित्ति बंटन कहा जाता है. मध्धिविचलन को दो तरीकों से प्राप्त किया जा सकता है. 1. माध्य के सापेक्ष माध्य विचलन और माध्य का के सापेक्ष माध्य विचलन माध्धे विचलन माध्धे के सापेक्ष माध्धे विचलन सर्व प्रथम हम नीचे दिये अनुसार माध्धे ग्याद करते हैं I पराबर 1 से N तक XI तथा FI के गुणनफल के योग में N से भाग देने पर प्राप्तांग जहां I पराबर 1 से N XI तथा FI के बीच प्रेक्षणों XI का उनकी सापेक्षित बारम बारताओं FI के साथ गुणन योग फल प्रकट करता है N पराबर I पराबर 1 से N तक बारम बारताओं का योग फल तब हमें मादि के सापेक्ष प्रेक्षणों XI का विचलन प्राप्त होता है तथा I बराबर 1, 2 से N के लिए उनके निर्पेक्ष मान लेते हैं और इसके पश्चात हम निम्न के माध्यम से वांचनी ये माध्य विचलन को ग्याद करते हैं I बराबर 1 से N, बारंबारता और निर्पेक्ष मान के गुड़न योग में N से भाग देने पर प्राप्तांग उधारण निम्नलिकित आखणों के लिए माध्य से माध्य विचलन ग्याद कीजिए हल, बेतर ढंग से समझने के लिए प्रथम दो पंक्तियों में हम दिये गए आखणों को लिखते हैं बारंबारताओं का योगफल 36 प्राप्त हुआ त्रितियस तंभ में दिये गए XI तथा FI का गुड़न ग्याद करते हैं तथा उनका योगफल 486 है इसके पश्चात हम नीचे बताए गए सूत्र द्वारा माध्धे निकालते हैं आई बराबर एक से छे XI तथा FI के बीच गुड़न और उनके योग में N से भाग अता 13.5 प्राप्त हुआ चौते स्टंभ में हम XI तथा माध्धे X-BAR के बीच के अंतर का निर्पेक्षमान ग्याद करते हैं पांचवे स्टंभ में हम निर्पेक्षमानों तथा बारंबार्ताओं के बीच का गुड़न ग्याद करते हैं तथा उनका योगफल 180 है और अंतता निम्ण के द्वारा माध्धे ग्याद करते हैं आई बराबर एक से च्छे, बरंबार्ता और निर्पेक्ष मान के गुणन के योग में एन से भाग देने पर 4.5 प्राप्थ होता है. माध्य विचलन माध्य का के सापेक्ष माध्य विचलन सर्वप्रधम हम माध्य का ग्याद करते हैं. इसके पश्चाद हम माध्य का के सापेक्ष विचलनों के निर्पेक्ष मानों के माध्य ग्याद करते हैं. तथा फिर माध्य का विचलन इस प्रकार ग्याद करते हैं. I बराबर एक से N तक बारमबार्ता FI तथा निर्पेक्ष मानों के गुड़न फल में N से भाग देने पर प्रापतांक जहां M माधिका है N बारमबार्ताओं का योग फल है I अर्थात 1,2,N आईए एक उधारन लेते हैं उधारन निम्निलिकेद बारमबार्ता बंटन की माधिका से माधिविचलन ग्याद कीजिए हल बेहताधन से समझने के लिए पहली दो पंक्तियों में हम दिये गए आख्रों को लिखते हैं बारमबार्ता FI का योग फल 60 ग्याद हुआ फिर हम दिये गए विचलन के लिए माधिका ग्याद करते हैं जो 13 वर्ष प्राप्त हुआ तीसरे स्थम्भ में वर्तमान बारमबार्ता में पूर्वु बारमबार्ता को जोड़ कर हम संचई बारमबार्ता ग्याद करते हैं चौते स्थम्भ में हम माधिका तथा XI के बीच के अंतर का निर्पेक्षमान ग्याद करते हैं तथा इसे DI के द्वारा दर्शाते हैं पांचवें स्थम्भ में हम बारमबार्ता तथा निर्पेक्षमानों के बीच का गुणन ग्याद करते हैं तथा उनका योग फल 60 है मानों के गुडन फल के योग में एंसे भाग देने पर एक दशमलव एक दू वर्ष प्राप्थ होता है। मात्य विचलन सतत बारंबारता बंटन एक सतत बारंबारता बंटन के मात्य के विचलन का परिकलन करने है तू एक्स आई ग्याद करने के लिए वर्गों का मात्य मान ग्याद कीजे तथा एक असतत बारंबारता बंटन के लिए आके बढ़िए। सतत बारंबार्ता बंटन में बारंबार्ता कभी नहीं तूटती है माध्य विचलन को दो तरीकों से ग्याद किया जा सकता है एक माधिके सापेक्ष माध्य विचलन दो माधिका के सापेक्ष माध्य विचलन चलिए कुछ उधारन लेते हैं उधारन निमने लिखित आंकणों के लिए माध्य से माध्य विचलन ग्याद कीजिए हल प्रतम स्थम्भ में हमने दिये अनुसार वर्गों को लिखा है दुतिय स्थम्भ में हमने एक्स आई के रूप में वर्गों के माध्यमानों को लिखा है त्रेतिय स्थम्भ में हमने दिये अनुसार बारंबारता को लिखा है तथा उनका योगफल बानबे प्राप्त हुआ चौते स्थम्भ में हम दिये हुए XI तथा FI का गुरंद ग्याद करते हैं तथा उनका योगफल 3870 है इसके पश्चाद हम नीचे बताय अनुसार सूत्र से माथ्य ग्याद करते हैं आई पराबर एक से आठ एकस आई तथा FI के गुरंद फल के योग में N से भाग देने पर 42.065 ग्याद हुआ पांचवें स्टंब में हम XI तथा माथ्य एकस बार के मध्य निरपेक्षमान ग्याद करते हैं चटवें स्टंब में हम 12.12 FI तथा निरपेक्षमानों के बीच का गुरं ग्याद करते हैं तथा उनका योगफल 1425.22 ग्याद हुआ और अन्तता हम निमने लिखित के द्वारा माध्य विचलन ग्याद करते हैं आई बराबर एक से आठ बारंबार्ता और निरपेक्षमानों के बीच के गुरं फल के योग में N से भाग देने पर प्रापतांक 15.49 है माध्य विचलन हम एक लगू विधी के द्वारा माध्य के सापेक्षम माध्य विचलन का परिकलन कर सकते हैं इस विधी में हम निमन के रूप में एक नया चर लेते हैं डि आई बराबर एकस आई तथा एके बीच के अंतर में H से भाग जहां A कल्पित मात्य है वा H सार्व गुणन खंड है अब इस विधी में माध्य के लिए सूत्र बन जाता है कल्पित मात्य धन I बराबर एक से N तक F I तथा D I के गुणन में N का भाग तथा H से गुणा चलिए एक और उधारन लेते हैं उधारन लगुविधी का उप्योग करके निमनिलिकित आंकणों के लिए माध्यों से माध्य विचलन ग्याद कीजिए हल प्रतम इस्तंभ में हमने दिये अनुसार वर्गों को लिखा है दूतिय स्तंभ में हमने X I के रूप में प्रतेक वर्क के लिए माध्धे मानू को लिखा है। 33 स्थम्ब में हमने दिये अनुसार बारम बारता को लिखा है तथा उनका योगफल 92 ग्याद हुआ। 34 स्थम्ब में हम XI तथा A के बीच के अंतर वा भाग H को ग्याद करते हैं तथा इसे D.I. द्वारा दर्शाते हैं। 5 स्थम्ब में हम FI तथा D.I. का गुणन ग्याद करते हैं तथा ये घटा 27 ग्याद हुआ। इसके पश्चात हम नीचे बताई सूत्र के अनुजार माध्य ग्याद करते हैं। कल्पित माध्य धन आई पराबर 1 से N तक FI तथा D.I. के गुणन फल में N से भाग तथा H से गुणन करने पर प्रापतांक 42.065 ग्याद हुआ। चटवें स्थम्भ पंग्ती में हम XI तथा माध्य यानि X बार के बीच के अंतर का निर्पेक्ष मान ग्याद करते हैं। सात्वें स्टंभ में हम बारमबार्ता F.I. तथा निर्पेक््ष मानू का गुणन ग्याद करते हैं तथा उनका योगभल चादा सो पचीज दश्मलव दो दो है तथा अन्थता हम निमनु प्रकार से माध्ध्विचलन ग्याद करते हैं आई पराबर एक से आट तक बारंबारता तथा निर्पेक्ष मानों का गुड़न भाग एन का योगफल 15.49 है माध्धिविचलन माध्धिका के सापेक्ष माध्धिविचलन सर्वप्रथम हम नीचे दिये गए सूत्र के माध्यम से माध्धिका ग्याद करते हैं निम्न परिसीमा जमा एन बटे दो तथा माध्धिका वर्ग से सटीक पहले वर्ग की संचई बारंबारता के बीच का अंतर बटे F गुणे H जहां माधिका वर्ग वह वर्ग अंतराल है जिसकी संचई बारंबारता एन बटे दो के बराबर या उस से अधिक है N बारंबारताओं का योग है L निम्न सीमा है F बारंबारता है H माधिका वर्ग की चौड़ाई है और C माधिका वर्ग से ठीक पहले वाले वर्ग की संचई बारंबारता है माधिका ग्यात करने के पश्चात प्रतेक वर्ग के मत्ध बिंदू X I का माधिका से विचलनों का निर्पेक्षमान ग्यात किया जाता है तब वांचनी ये माधिविचलन है I पराबर 1 से N तक बारंबारता F I तथा निर्पेक्षमानों के कुड़न फल के योग में N से भाग का प्राप्ता है उधारन निमने लिकित आख्णों के लिए माधिका से माधिका से विचलन का परिकलन कीजिए हल प्रतम स्थम्भ में हमने दिये अनुसार प्रती सप्ता मस्दूरी को लिखा है दुतिय स्थम्भ में X I के रूप में प्रतेक वर्ग के माधिमानों को लिखा है तुतिय स्थम्भ में हमने दिये अनुसार बारंबारता F I को लिखा है तथा उनका योग साथ ग्यात हुआ. चौथे स्थंप में हम वर्तमान बारंबारता में पूर्व की बारंबारता को जोड़ कर संचई बारंबारता ग्यात करते हैं. इसके पश्चात हम सूत्र का उप्योग करके मादिका ग्यात करते हैं. निम्नसीमा, जमा, एन बटे दो तथा माधिका वर्ग से ठीक पहले वाले वर्ग की संचई बारंबारता के बीच का अंतर बटे FM गुणा H तथा ये 45 ग्याद हुआ पांचवे स्थम्भ में XI तथा माधिका के मध्य अंतर जो 45 है उसके निर्पेक्ष मानों को ग्याद करते हैं तथा निर्पेक्ष मानों को DI के द्वारा निरूपित किया जाता है चटवे स्थम्भ में हम DI तथा बारंबारता FI का गुणन ग्याद करते हैं एवं उनका योग 680 ग्याद हुआ और अंतर था हम निम्न के द्वारा माधिविचलन प्राप्त करते हैं बारंबारता तथा DI के गुणन फलों के योग में हैंसे भाग का प्राप्तांक 11.33 है माधिविचलन माधिविचलन की भी अपनी परिसी माएं हैं आ इस विधी का सबसे बड़ा दोश यह है कि इसमें पदों का विचलन लेते समय बीजिये संकेतों की वो पेक्षा की जाती है बार ये विधी हमें अत्यंत सटीक परिणाम नहीं दे सकती क्योंकि माधिका एक असन तोश चनक माप है जब एक श्रिंकला में परिवर्तन शीलिता की डिगरी बहुत अधिक होती है यदि हम माधि से माधिविचलन की करना करते हैं तब भी ये वांचनिये नहीं है क्योंकि माधे संकेतों को छोड़कर उससे विचलनों का योग माधिका यानि संकेतों को छोड़कर उससे विचलनों के योग से अधिक होता है यदि माते विचलन की बहुलक से गर्ना की जाती है, तब ये भी वैक्यानिक नहीं है, क्यूंकि बहुलक का मान सदैव निर्धारित नहीं होता है प्रासरन तथा मानक विचलन माद्य विचलनों की सीमाओं को दूर करने के लिए हमने प्रासरण तथा मानक विचलनों को प्रियुक्त किया है प्रासरण माद्य से वर्गांतर का आउसत है मानक विचलन एक माप है जिसकी संख्याएं कितनी बिक्री हुई है प्रासरण के लिए सूत्र निम्न है जहां N प्रिक्षणों की संख्या है तथा मानक विजलन के लिए सूत्र प्रसरन का वर्कमूल है एक असतत बारंबार्ता बंटन का मानक विजलन निम्न है जहां N बारंबार्ताओं का योगफल है एक सतत बारंबार्ता बंटन का मानक विजलन निम्न है XI प्रतेक वर्ग के मात्य पिंदु के रूप में ग्याद होता है मानक विजलन के लिए एक और निवन सूत्र है प्रसरान तथा मानक विजलन को ग्याद करने की एक लगुविधी निवन है जहां YI परावर है XI तथा कल्पित मान A के मद्दे अंतर बटे H के A कल्पित मान है H सार्व कुणंखंड है आईए कुछ उधारन को देखते हैं उधारन निमने लिकित आंकणों के लिए प्रसरान तथा मानक विजलनों का परिकलन कीजिए हल प्रतम इस्तंभ में हम सभी दिये गए प्रिक्षणों को लिखते हैं इसके पश्चात हम इसे जोड़ कर प्रिक्षण का माध्दे ग्याद करते हैं तथा फिर प्रिक्षणों की संख्या से विभाजित करते हैं जोकी इस इस्ति में नौ है दिये इस्तंभ में हम माध्दे एक्स बार से प्रिक्षणों का अंतर ग्याद करते हैं तथा उनका योग 960 ग्याद हुआ तथा अंतता हम प्रस्वरण निम्न प्रकार से ग्याद करते हैं ये 106.67 ग्याद हुआ इसके पश्चात हम प्रस्वरण के वर्गमूल के रूप में मानक विजलन ग्याद करते हैं तथा ये 10.32 ग्याद हुआ उधारण निम्न लिखित बंटनों के लिए प्रस्वरण तथा मानक विजलनों का परिकलन कीजिए हल प्रथम दो स्तंभों में हमने XI तथा FI दिये अनुसार लिखा है बाराम बारता FI का योग 69 है त्रितिय स्तंभ में हम FI तथा XI का ग्याद करते हैं तथा उनका योग 1067 ग्याद हुआ इसके पर चात हम FI तथा XI के ग्याद को जोड़कर मात्य ग्याद करते हैं तता फिर बारम बारता के योग फल से इसे विभाजित करते हैं जोकी 69 है ये 18.08 ग्याद हुआ चतूरते स्तंभ में हम XI तथा मात्य X बार के मत्य अंतर ग्याद करते हैं पांचवे स्तंभ में हम XI तथा मात्य के मत्य यानि X बार अंतर का वर्क निकालते हैं चटवें स्टम्ब में हम XI वा मात्य यानि X बार के मत्य अंतरों का वर्ग तथा बारम बारता का गुड़न ग्याद करते हैं। तथा उनका युगफल 2344.558 ग्याद हुआ। तथा फिर हम निमनिके द्वारा प्रसरन ग्याद करते हैं। ये 49.73 ग्याद हुआ। इसके पश्चाथ हम 49.73 का वर्ग मूल करके मानक विचलन ग्याद करते हैं। तथा ये 6.30 ग्याद हुआ। उधारन आए देखते हैं कि सतत बारंबारता बंटन के लिए मानक विचरन तथा प्रसरन कैसे ग्याद करते हैं। हल प्रतम स्टंभ में हम दिये गए अनुसार वर्गों को लिखते हैं। दूट्य स्टंभ में हम XI के रूप में वर्गों के प्रतेक मान के लिए माध्य मान ग्याद करते हैं। त्रेतिय स्थम्ब में हम दी गई बारंबारताओं को लिखते हैं, तथा उनका योग पचास ग्याद हुआ. चौते स्थम्ब में हम FI तथा XI का गुणन ग्याद करते हैं, एवं उनका योग उननीस सो ग्याद हुआ. इसके पश्चाथ हम FI वा XI के गुणन तथा तब बारंबारता का योग जो की पचास है, उससे इसे विभाजित करके इसे जोड़कर माथे ग्याद करते हैं. ये 38 ग्याद हुआ. पांचवे स्थम्ब में हम XI वा माथे X बार के मत्यंतर का वर्ग ग्याद करते हैं. चटवे स्थम्ब में हम 12 बारंबारता FI तथा XI एवं माथे X बार के मत्यंतर के वर्गों का गुणन ग्याद करते हैं. तथा उनका योग फल 13,050 ग्याद हुआ. तथा तब हम निमनिके द्वारा प्रसरन ग्याद करते हैं. ये 261 ग्याद हुआ. इसके पश्चाथ हम 261 का वर्गों निकाल कर मानक विचलन ग्याद करते हैं. तथा ये 16,155 ग्याद हुआ. बारम बारता के बंटन का विचलेशन इस खंड में हम विचरन गुणांक नामक एक नया पद प्रस्तुत करते हैं. इसे प्राया मानू के समू के मानक विचलन एवं उनके मातिके अनुपात के रूप में परिभाशित किया जाता है. विचरन गुणांक को प्रतिशत के रूप में व्यक्त करने के लिए अक्सर एक सौ से गुणा किया जाता है. दियेगाई ग्राफ से आपको ये अनुमान लग जाएगा कि विशिष्ट आखनों के अवंटन की बारम बारता कैसे होती है. गणितिये रूप में मानक विचलन वा माध के अनुपात को प्रतिशत के रूप में व्यक्त करने के लिए इसे सौ से गुणा किया जाता है. समान माते वाले दो बारम बारता बंटनों की तुलना विचरन गुणांक की साहिता से हम अनुमान लगा सकते हैं कि जब अधिक मानक विचलन वाली श्रंकलाओं की तुलना दो समान माते वाली श्रंकलाओं से की जाती है तब आकणों की विसंगती अधिक होती है. उधारण मानेक विचलन तथा दो बंटनों के माध्धे क्रमशा 6.18, 17.2 तथा 14.18 और 62 दिये गए हैं उनके विवरण गुणांक क्या हैं? हल सर्वप्रतम हम माध्धे तथा मानक विचलन के बीच का अनुपाद ग्याद करके बंटन एक के लिए विचलन गुणांक ग्याद करते हैं तथा ये 0.359 ग्याद हुआ प्रतिशत में ये 35.9 प्रतिशत है क्या आप जानते हैं? सांकिकी को प्राया गनित की एक शाखा माने जाने की अपिक्षा एक अलग गनितिये विच्यान माना जाता है सांकिकी गनिष्ट रूप से प्राइक्ता के सिध्धान से संबंदित है सांकिकी पर शिगराती शिगर लेखन नवी शताबदी की पुस्तक्षिर्शक क्रिप्टोग्राफिक संदेश के गुड रहस पर पंडलिपी इस नाम से प्राप्त हुआ था अधिकांश प्रेक्षणिये अध्यन में सांकिकी का उप्योग किया जाता है सारांश आये हमने जो कुछ सीका है उसे संग्षेप में दोहराएं आकणों की विसंकती प्राकीडन की माप कहलाती है प्राकीडन की मापें निम्न लिखित हैं परिसीमा, चतुर्थक विचलन, माध्य विचलन, मानक विचलन परिसीमा को सबसे बड़े तथा सबसे छोटे प्रेक्षणों के मध्य के अंतर के रूप में परिभाशित किया जाता है अवर्गी क्रेत आकणों के लिए माध्य विचलन निम्न है वर्गी क्रितांकणों के लिए माध्य विचलन निम्न है प्रासरण मानक विचलन मानक विचलन प्रासरण का वर्गमोल है विचरण कुणांक माध्य वा मानक विचलन के अनुपात को प्रतिशत में व्यक्त करने के लिए सौ से गुणा किया जाता है झाल झाल